दशहरा पूजा को लेकर के तरह तरह की लोगों में चर्चाएँ हैं और लोगों को अब तक समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर पूजा कैसे होगा, पंडाल बनेगा या नहीं बनेगा। और इसी को लेकर के हमारे साथ यहाँ पे डीएम और एसपी दोनों पदाधिकारी मौजूद हैं। दोनों लोग से भी हम जानना चाहेंगे। सबसे पहले सर आपसे जानेंगे क्या कुछ गाइडलाइंस है सर, लोग जानना चाहते हैं।
देखिए, इसमें नया गाइडलाइन जो जारी हुआ है अभी, कोरोना काल अभी चल ही रहा है तो कोविड नाइन्टीन के सभी प्रावधानों को ध्यान में रखना है हम लोगों को। जो निर्णय यही हुआ है कि अभी चूँकि त्यौहार का सीज़न है, भीड़ बढ़ने का चांस है तो पंडाल वगैरह लगाने का अभी मनाही है। पूजा वगैरह करना है तो मंदिर में ही, अगर मूर्ति स्थापित करनी है तो कोई पंडाल वगैरह का कोई प्रोविज़न नहीं रहेगा उसमें, मंदिरों में ही स्थापित करें या घर में करना चाहते हैं तो घर में। पब्लिक डिस्प्ले नहीं होगा इस चीज़ का, और कोई किसी तरह का झुंड में नहीं चलना है, या जैसे पूर्व में होता था कि बड़ा बड़ा जुलूस निकलता था, इस तरह का नहीं निकलेगा। तो घरों में करें और मंदिर में अगर कोई मूर्ति है तो उसको मंदिर में ही स्थापित करें, लेकिन बिल्कुल वह उस तरह का शो नहीं होना चाहिए जैसे अमूमन पहले होता था।
तो कुछ सर जैसे कि मूर्ति है, अगर सड़कों पे अगर रखी जाती थी सड़क के किनारे, तो वो सर क्या रखे जाएँगे या फिर नहीं?
नहीं, गाइडलाइन तो यही कहता है कि खाली मंदिर में उसको स्थापित करें, और जिस तरह का मूर्ति पहले बनता था, बड़े-बड़े मूर्तियाँ बनती थी, पब्लिक प्लेस पे रखी जाती थी, लोग आते थे, दर्शन करते थे, वो बैन हो गया है। वो हम लोग आज फॉर्मल ऑर्डर धारा 144 का अलग से निकालेंगे, इसका गाइडलाइन हम लोगों को प्राप्त हो चुकी है। तो उस तरह का पब्लिक पार्टिसिपेशन इस बार अलाउड नहीं है। लोग अपने घर में रह के, श्रद्धा का पर्व है, लोग अपने घर में रह के या इंडिविजुअली मंदिर जाके दर्शन करके भी इस साल कर सकते हैं। कोरोना को ध्यान में रखते हुए गाइडलाइन जारी किए गए हैं। तो देखा ही है, और भी बहुत से पर्व हैं जिसमें कि इस तरह की सेक्रीफाइसेस लोगों ने की हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि जो गाइडलाइन इस बार जारी कर रहे हैं हम लोग, वो भी लोग फॉलो करेंगे।
सर, अब सर एसपी साहब दो शब्द थोड़ा सा दशहरा को लेकर बता दिया जाए सिवान वासियों।
ना, अभी आपको डीएम साहब ने बता दिया कि जो गाइडलाइंस है हम लोग भी उसका अक्षरशः पालन करेंगे और लोगों से बात, जो भी ऑर्गेनाइजर पूर्व में रहे हैं उनसे बात करेंगे, उनके उनके साथ ये ये चर्चा करेंगे कि क्यों ये डिसीजन है और उनको कॉन्फिडेंस में लेते हुए, क्योंकि ये लोगों के आस्था और जनरल पब्लिक की फीलिंग होती है, तो हम लोगों का कार्य है कि इसको एक तो इसको इंश्योर करना और दूसरी बात है उनको समझाना और उनका उनको कन्विंस करना कि ये क्यों ज़रूरी है। तो इस पर हम लोग एज ए टीम कार्य करेंगे और हमको पूरा विश्वास है कि इस जो कोरोना का जो संक्रमण का समय है तो जनहित में लोग भी इस मामले में कोऑपरेट करेंगे। Thank you.
धन्यवाद सर। तो आपने देखा कि सिवान के जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक से बातचीत हुई दशहरा को लेकर के। सीधे तौर पे जिलाधिकारी ने कहा कि पूर्व की तरह इस बार पूजा पंडाल या फिर मूर्ति नहीं रखे जाएँगे, लोग घरों में या फिर मंदिरों में जाकर पूजा अर्चना करेंगे और जो जिस तरह से कोविड नाइन्टीन की संख्या बढ़ रही थी कम से कम उसका ख्याल रखेंगे ताकि कोरोना से लोगों को बचाया जा सके। हमारे सहयोगी सोमेश कुमार सिंह के साथ चंदन कुमार, ATN LIVE, Siwan.